हेलो फ्रेंड्स, colourful threads में आपका स्वागत है। आज हम बड़े साइज़ का bag बनाएंगे। इसके लिए मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है। ये bag हम बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखेंगे। इस कपड़े की लंबाई 20 इंच है और इसकी चौड़ाई 15 इंच है। 15 बाय 20 का पीस हमें लेना है। इसी के साइज़ का मैंने फ़ोम लिया है। अगर आपके पास फ़ोम नहीं है तो आप बुकरम का यूज कर सकते हैं, या फिर कोई आपके पास राइस bag हो, चावल या आटे की बोरी, तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। लाइनिंग के लिए मैंने एक पुराना कपड़ा लिया है। सबसे नीचे कपड़े को रखेंगे, बीच में फोम रहेगा और सबसे ऊपर हमें मेन फैब्रिक को रखकर इसके ऊपर लंबाई में सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए, मैंने बीच में फोम को रखा है, ऊपर और नीचे कपड़ा है। अब इस तरह से इसको हम सिलाई चलाकर क्विल्ट कर लेंगे। ऐसे दो पीस हमें बनाने हैं। दो पीस मैंने बना लिया है फिफ्टीन बाय ट्वेंटी के। अब इसमें मैं पॉकेट लगाऊंगी। आप चाहे तो दोनों ही साइड आप पॉकेट बना सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ bag के एक ही साइड में पॉकेट लगा रही हूँ। ऊपर से साढ़े पाँच इंच मैंने लिया है। फाइव पॉइंट फाइव इंच पर निशान लगाकर इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए, इस तरह से निशान लगाना है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। पंद्रह इंच का हमें ज़िप लेना है, क्योंकि इसकी चौड़ाई पंद्रह इंच है, तो पंद्रह इंच की हम ज़िप लेंगे। ज़िप को कपड़े के ऊपर उल्टा रखेंगे। अब इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद जो दूसरा पीस है उसे ज़िप के दूसरे साइड रखेंगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए, इस तरीके से हमें ज़िप के ऊपर कपड़े को रखना है और सिलाई लगा लेनी है। इस bag को बनाना बहुत आसान है। आप चाहे तो इसे छोटे साइज़ का भी बना सकते हैं या मीडियम साइज़ का। मैंने बड़े साइज़ का बनाया है। ट्वेंटी इंचज़ बनाने के बाद ये ट्वेंटी बाई फिफ्टीन का ही तैयार होगा। अब सिलाई करने के बाद ज़िप के किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है, नहीं तो ये कपड़ा ज़िप में फंसेगा, इसलिए हम इसके किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे।
अब दूसरे साइड भी हमें इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है। तो ये देखिए, जिप लगाने के बाद अगर कपड़ा थोड़ा सा लंबा हो जाता है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो गया था तो उसकी मैंने कटिंग कर ली। दोनों पार्ट हमें बिल्कुल बराबर लेने हैं। अब इसे हम इस तरह से बीच से फोल्ड करेंगे। कॉर्नर पे हल्की सी गोलाई देनी है। तो इस तरह से अंदाजे से आप निशान लगा सकते हैं या फिर कोई गोल चीज़ रख कर भी आप निशान लगाकर कटिंग कर सकते हैं। अब इसका हमें हैंडल बनाना है। हैंडल बनाने के लिए ऊपर से दो इंच पर मैंने निशान लगाया है, यहाँ से दो इंच पर। उसके बाद सॉरी डेढ़ इंच पर मैंने निशान लगाया है, वन पॉइंट फाइव इंच पर। और उसके बाद हमें वन पॉइंट फाइव इंच का एक बॉक्स बनाना है। लंबाई और चौड़ाई डेढ़ इंच लेनी है। बॉक्स बनाएंगे और इसको कॉर्नर से गोलाई दे देंगे। ऊपर से मैंने डेढ़ इंच लिया है और बॉक्स का साइज़ भी डेढ़ इंच ही है। वन पॉइंट फाइव इंच पर हम निशान लगाकर गोलाई देनी है। उसके बाद इसको कटिंग कर लेंगे। अब इसी कपड़े को हम दूसरे भाग में रखकर भी कटिंग कर सकते हैं। तो ये हमारा हैंडल के लिए कट हो गया है। अब जो दूसरा पीस है उसे भी बिल्कुल सेम साइज़ का हमें कट कर लेना है। ऊपर से कॉर्नर को भी कट कर लेंगे और हैंडल के लिए भी कटिंग कर लेंगे। अब पॉकेट बनाने के लिए हमें एक कपड़ा लेना है। तो इस कपड़े को आठ इंच तक मैंने मेन फैब्रिक ही लिया है, ऊपर वाला कपड़ा, और उसके नीचे मैंने पुराना कपड़ा लगाया क्योंकि वो अंदर चला जाएगा। अब यहाँ पर हमें दोनों सीधे साइड एक आमने सामने रखना है। सीधे साइड के ऊपर सीधा साइड रखेंगे और हैंडल के चारों ओर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो इसके ऊपर गोलाई में सिलाई लगा लेंगे। सिलाई में हमें बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं लेना है, बिल्कुल एक पैर की सिलाई हमें लगानी है। अब अंदर जो कपड़ा है, हैंडल के अंदर जो कपड़ा है उसको कट कर लेंगे। कपड़े को काट कर निकाल लेंगे और इसमें हमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं। ध्यान रखना है कि सिलाई ना कटे और इस तरह से इसे गोलाई में हमें कट, छोटे छोटे कट लगा लेने हैं। अब इसी में से कपड़े को हमें दूसरे साइड ले जाना है।
देखिए कपड़े को हमने पीछे की तरफ निकाल लिया है। अच्छी तरह से इसे बिठा लेंगे। आप चाहे तो आयरन भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हमें गोलाई में सिलाई लगा लेनी है। तो ये bag का हैंडल बनकर तैयार हो जाएगा। इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी हमें बना लेना है। तो ये देखिए सिलाई हो गई है। अब इसके चारों साइड हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए चारों साइड मैंने सिलाई लगा ली है और दूसरे पार्ट में मैंने पॉकेट नहीं बनाया था तो इसमें भी मैंने आठ इंच का कपड़ा लेकर उसी तरह से हैंडल बना लिए हैं। तो इसमें ये पॉकेट बन गया है, ज़िप वाली पॉकेट बन गई है। काफ़ी बड़ी पॉकेट है, इसमें आप का, काफ़ी सारा सामान रख सकते हैं। अब यहाँ से हम इसका मेज़रमेंट लेंगे। तो ये पंद्रह इंच इसकी लंबाई थी, एक इंच बढ़ाकर हमें सोलह इंच लेना है। सोलह इंच की एक स्ट्रिप हम बनाएंगे। इसमें भी मैं फोम का यूज़ कर रही हूँ। नीचे मैंने लाइनिंग के लिए पुराना कपड़ा लिया है। इसकी लंबाई सोलह इंच है और स्ट्रिप की चौड़ाई सिक्स इंच है, छः इंच इसकी चौड़ाई है। अब इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेंगे और इसे क्विल्ट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके ऊपर लंबाई में सिलाई लगा ली है। अब बीच से इसे हम कट करके दो भागों में बांट लेंगे और इसमें भी हमें ज़िप लगानी है। ज़िप मैंने सोलह इंच की ली है। ज़िप को कपड़े के ऊपर रखकर सिलाई कर लेंगे और उसके बाद दूसरा पार्ट भी हम दूसरे साइड स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद हमें टॉप स्टिच भी लगा लेनी है, जिससे कपड़ा जिप में नहीं फंसेगा। अब हमारी जिप वाली स्ट्रिप तैयार हो गई है। अब दोनों पार्ट में इसे हम लगाएंगे। इसके लिए मैंने ऊपर से चार इंच पर निशान लगाया है। चार इंच पर निशान लगाकर सीधी लाइन बना लेंगे। अब देखिएगा ध्यान से आप, इस स्ट्रिप को हमें इसी लाइन के ऊपर रख लेना है और इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। स्ट्रिप को मैंने रखकर सिलाई लगा ली है। अब जो दूसरा भाग है उसे दूसरे साइड रखेंगे और स्ट्रिप का दूसरा भाग हम यहाँ भी चार इंच वाली जो लाइन मैंने ड्रॉ की है उसके ऊपर रखेंगे और यहाँ भी सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए दोनों पार्ट के बीच में हमारा जिप वाला जो हमने स्ट्रिप बनाया था वो आ गया है।
अब इसके तीन साइड का हमें मेज़रमेंट ले लेना है। यहाँ से इंची टेप को लेंगे और जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है स्ट्रिप का उतना ही हमें इसमें भी लेना है। साइड से लगभग आधा आधा इंच एक्स्ट्रा लेंगे। और ये देखिए, एक्स्ट्रा लेते हुए मैं इसका नाप ले रही हूँ तो ये लगभग थर्टी सिक्स इंच आ रहा है। तो थर्टी सिक्स इंच की एक स्ट्रिप हमें बनानी है, जिसकी चौड़ाई सिक्स इंच होगी, क्योंकि ऊपर भी हमने सिक्स इंच की स्ट्रिप लगाई है। तो इस स्ट्रिप को हम यहाँ रखकर स्टिच करेंगे जिप वाली स्ट्रिप के साथ में, और दूसरे साइड से भी इसके जिप वाली स्ट्रिप के ऊपर रखकर इसे स्टिच कर लेंगे। अब देखिए ये स्टिच हो गया है। दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ थी। अब इसे हम सीधा कर लेंगे। इस तरह से इसे सीधा करेंगे और सीधा करने के बाद इस तरह से अब किनारों को मिलाते हुए हमें सिलाई लगा लेना है, क्योंकि हमें इसके ऊपर पाइपिंग लगानी है, इसलिए इसे बाहर की तरफ रखते हुए हम सिलाई करेंगे। तो इस तरह मिलाकर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ से इसे हमें मिलाते जाना है और सिलाई लगा लेंगे। दूसरे किनारे तक इसकी सिलाई लगा लेंगे। कॉर्नर पर इस तरह से हमें इसे घुमा लेना है। सुई कपड़े के अंदर रहेगा और इसे इस तरह से घुमाते हुए सिलाई लगा लेनी है। दूसरे कॉर्नर पर भी हमें इसी तरीके से इसे मोड़ना है। बिल्कुल किनारे तक आएंगे और सुई कपड़े के अंदर रहेगी, तब इसे घुमाकर हम ऊपर तक सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेनी है। दूसरी साइड भी कपड़े को मिलाते हुए इस तरह से हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली है। अब इसके ऊपर हमें पाइपिंग लगानी है। पाइपिंग के लिए मैं सीधी पट्टी का यूज़ कर रही हूँ, सीधी स्ट्रिप का, क्रॉस स्ट्रिप का यूज़ नहीं कर रही हूँ। इस स्ट्रिप की चौड़ाई लगभग दो इंच है और इसकी लंबाई बैक को आप एक बार नाप लीजिएगा, जितनी लंबाई आपको ज़रूरत होगी उससे थोड़ी सी लंबी स्ट्रिप लीजिएगा। इस तरह से इसे एक बार हम फोल्ड कर लेंगे।
और इसके ऊपर हमें रखते हुए इसे स्टिच कर लेना है। यहाँ तक स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने पाइपिंग को स्टिच कर लिया। कॉर्नर पे हमें इसे इस तरीके से एक फोल्ड दे देना है। अब यहाँ पर ऊपर में जहाँ गोलाई थी वहाँ पे मैंने हल्के हल्के से कैंची से कट लगा लिए हैं, जिससे इसे फोल्ड करने में आसानी होगी। इस तरह से फोल्ड कर, डबल फोल्ड करके इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे तो पाइपिंग बन जाएगी। देखिए इस तरह से कपड़े को हमें एक बार फोल्ड करना है, फिर दोबारा फोल्ड करेंगे। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें पूरे bag में सिलाई लगा लेनी है। दूसरे साइड भी इसी तरीके से हम पाइपिंग लगा लेंगे और ये सुंदर सा bag बनकर तैयार हो जाएगा। इसे बनाने में लगभग 80 सेंटीमीटर कपड़ा लगा है। तो अगर आपके पास कोई ब्लाउज़ पीस भी हो तो उससे भी आप इसे बना सकते हैं। कोने पर इसे हमें हल्का सा घुमा लेना है। उसके बाद इसे इसी तरीके से डब, कपड़े को डबल फोल्ड करते हुए हमें सिलते जाना है। तो ये देखिए हमारा bag बनकर तैयार हो गया। दोनों साइड मैंने पाइपिंग लगा ली है। देखिए कितना सुंदर सा ये bag है। आप इसे किसी भी तरीके से, तरह के कपड़े से बना सकते हैं। मैंने इसे कॉटन कपड़े से बनाया है। आप चाहे तो इसे सिंथेटिक ब्लाउज पीस या किसी भी कपड़े से आप इसे बना सकते हैं। इसमें आप ढेर सारा सामान रख सकते हैं। अलग से हमने इसमें हैंडल नहीं बनाया है, साथ में ही हैंडल बना हुआ है। ये पॉकेट है, पॉकेट भी काफ़ी बड़ी है और इस bag की चौड़ाई सिक्स इंच है, जिससे ये काफ़ी सारा सामान इसमें आप रख सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।